हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके और हमारे अपने चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत amazing है। आज की वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है। आप स्किप कर देते हैं फिर आप कमेंट करके बोलते हैं कि वीडियो समझ नहीं आई। तो दोस्तों वीडियो अगर पूरा करें समझनी है तो उसे स्किप करेंगे तो कैसे समझेंगे। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखिएगा। मेरी वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होती, मैक्स 5 to 10 minutes की होती हैं। ओके दोस्तों, और मैं कोशिश करता हूँ जल्द से जल्द आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे सकूँ। तो दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूँ आपके और हमारे अपने चैनल में। इनकेस वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी हमारी अपकमिंग वीडियोस की और हमें मोटिवेशन मिलेगी और फर्दर अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। ओके दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको कैमरा दोस्तों यूज़ करते हैं फ़ोन में, उससे रिलेटेड कुछ सेटिंग्स बताने वाला हूँ जो होपफुली और श्योरली आपको पता नहीं होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम करते हैं कैमरा को स्टार्ट। ओके दोस्तों, चलिए कैमरा स्टार्ट हो चुका है। सामने मैंने अपने ब्लैक स्क्रीन लगा रखी है। ब्लैक स्क्रीन मतलब कुछ है जिसकी वजह से आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों सीधा जाते हैं सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे हम जैसे ही जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे कुछ सेटिंग्स आती हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पे आ जाएंगे, कुछ सेटिंग्स आपको बतानी बहुत ज़रूरी है। ओके दोस्तों, जो आपको शायद पता ना हो और मे बी आपको पता हो। चलिए दोस्तों जानते हैं क्या है वो सेटिंग। सबसे पहले सेव लोकेशन इन्फो। आपके जो भी फ़ोन होता है, कैमरा होता है दोस्तों, उस पर आप जो भी फ़ोटो खींचते हैं उस पर आपकी एक लोकेशन होती है, उस लोकेशन को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे सेव लोकेशन इन्फो का ऑप्शन दे रखा है, उसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कैमरा साउंड। कैमरा साउंड क्या होता है दोस्तों, आप कोई भी पिक्चर खींचते हैं एक अलग सी आवाज़ आती है, किचाक सी। ओके दोस्तों वो साउंड होता है इसकी वजह से। इसको ऑफ कर दीजिए और जैसे ही इसे आप ऑफ कर देंगे साउंड नहीं आएगा। ओके दोस्तों, तो बहुत amazing सेटिंग है, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आपने कभी देखा है आप अपना कोई भी फ़ोटो या सेल्फी खींचते हैं तो वो एक मिरर इमेज की तरह आती है, यानी कि उल्टी शो होती है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? वो ऑलरेडी आपके फ़ोन की सेटिंग पे डिपेंड करता है। दोस्तों आपके मोबाइल में सेल्फी मोड या मिरर फ्रंट कैमरा ऑन या ऑफ होगा, तो जो भी सेटिंग आपकी हो तो उसमें आपको करना है थोड़ा सा चेंज। इन केस ऑन है तो ऑफ कर सकते हैं, ऑफ है तो ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल फीचर है इसका। ओके दोस्तों, इसे आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत amazing इसका ये फीचर्स है। ओके दोस्तों, डिवाइस वाटरमार्क, दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सारे लोग वाटरमार्क का यूज़ करते हैं, यानी कि फ़ोटो खींचते तो उनके में वाटरमार्क आता है, तो उस वाटरमार्क को आप एडजस्ट कर सकते हैं सेटिंग में आके। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल लगता है और बहुत अच्छा लगता है। ओके दोस्तों, अगर आपको चाहिए तो उसे कर सकते हैं, अदरवाइज़ उसे ऑफ या ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, टाइम स्टैम्प अगर आपको कोई भी फ़ोटो में चाहिए तो वो आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं। किसी भी फ़ोटो में टाइम स्टैम्प चाहिए तो वो हर फोटोज़ में टाइम स्टैम्प आपको शो करेगा। ओके दोस्तों, ग्रेड लाइंस क्या होती हैं दोस्तों? ग्रेड लाइन आप जैसे ही ऑन कर देंगे आपको आपके कैमरे में यानी कि फ़ोन में जैसे ही आपको ग्रिड लाइन शो होने लग जाती हैं। ओके दोस्तों, तो वो ग्रिड लाइन ऑप्शन बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, तो इस चीज़ को अगर आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। फोकस एंड शूट, आपको अगर किसी भी पर्टिकुलर चीज़ पे फोकस करना है तो उसके लिए ये सेटिंग यहाँ पे दे रखी है, इस सेटिंग को यूज़ करके आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। ओके दोस्तों, कैमरा फ्रेम दोस्तों कभी कभी क्या होता है, कुछ लोग पूरा अपना मोबाइल का कैमरा यूज़ नहीं करते हैं, 16:9 का यूज़ करते हैं। इससे क्या होता है, ऊपर वाला जो मेन्यू बार है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइम शो हो रहा है मेरा यहाँ पे 5:43, ये वाला वो ढक जाता है, वो होता है फ्रेम 16:9 में। आप 18:9 यूज़ करेंगे तो आपका कैमरा जो है पूरे आपके मोबाइल को कवर करेगा। ओके दोस्तों, अगर आपकी पिक्चर क्वालिटी सही नहीं आ रही तो क्वालिटी आप यहाँ पे जाके हाई, स्टैंडर्ड, लो वगैरह कर सकते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है आपके फ़ोन पे आपको किस तरीके से ये प्रोवाइड है। ओके दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी अच्छी सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं आपके फ़ोन में जो आप यूज़ नहीं करते हैं, आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इन्हें यूज़ कीजिएगा, जो कि काफ़ी amazing है। यूज़ करेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से ये सेटिंग्स काम करती हैं। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, बहुत amazing सेटिंग्स हैं ये। ओके दोस्तों, तो काफ़ी कुछ समझ में आया होगा आज की वीडियो में, काफ़ी कुछ आपके पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। इन केस अगर ये वीडियो आपको ज़रा से भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। तो बहुत जल्द मज़ा आएगा आपको अगर आप इन सेटिंग्स को यूज़ करेंगे तो। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा इन सेटिंग्स को। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।